हेलो, आज हम इस वीडियो में scanner के एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में जानेंगे। Advantages of scanner, scanner के क्या लाभ है इसके बारे में जानेंगे। इसके बहुत से फ़ायदे होते हैं। पहला है रिलायबल, scanner अधिक विश्वसनीय होते हैं जो फिजिकल डॉक्यूमेंट्स को डिजिटल डॉक्यूमेंट्स में कन्वर्ट करने का काम करते हैं। सेकंड है क्वालिटी, scanner का रेजोल्यूशन काफ़ी अच्छा होता है जिसके कारण ये उच्च गुणवत्ता वाली तस्वीरों और फाइलों को स्कैन करते हैं। तीसरा है एफिशिएंसी, वर्तमान के scanner काफ़ी एडवांस और मॉडर्न होते हैं जिसमें काफ़ी विशेषताएं शामिल होती है। ये तेज़ गति के साथ काम करने में सक्षम होते हैं और कुशल तरीके से अपने काम को करते हैं। इसके बाद अगला लाभ है इजी टू यूज़, scanner का उपयोग करना काफ़ी आसान होता है। यूज़र को इनका उपयोग करने के लिए बहुत तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता नहीं पड़ती। इसके बाद अगला लाभ है ड्यूरेबल, ये अधिक टिकाऊ होती है जिसके कारण ये लंबे समय तक चलते हैं। तो ये scanner के लाभ थे। इसके बाद हम जानेंगे Disadvantages of scanner, scanner की क्या हानि है इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले है एक्सपेंसिव, scanner काफ़ी महंगे होते हैं जिन्हें खरीदने में यूज़र के काफ़ी पैसे खर्च होते हैं। दूसरी हानि है scanner maintenance can be expensive, scanner को मेंटेन करके रखने में काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च आता है। इसके अलावा scanner का उपयोग काफ़ी ज़्यादा महंगा हो सकता है क्योंकि हाई रेजोल्यूशन वाले scanner काफ़ी महंगे आते हैं। इसके बाद अगली हानि है आउटपुट डिपेंड फैक्टर, scanner से प्राप्त होने वाला आउटपुट डेटा कुछ फैक्टर की संख्या के आधार पर निर्भर करता है। यदि सब फैक्टर ठीक होते हैं तो आउटपुट अच्छा होगा और यदि ख़राब हो तो आउटपुट की क्वालिटी ख़राब हो सकती है। इसके बाद अगली हानि है स्लो, scanner धीमी गति से चीज़ों को स्कैन करते हैं जिसके कारण यूज़र का काफ़ी समय बर्बाद होता है। तो ये scanner के डिसएडवांटेज थी। तो इस वीडियो में हमने scanner की एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.